दधीचि हड्डियों वाले नाटक MadanMohan Tarun के द्वारा रचित एवं उन्हीं के द्वारा लिखित। दृश्य दो। मंत्रणा कक्ष। एक विशाल कक्ष किसी उच्चाधिकारी के का, के कार्यालय कक्ष था। बीच में विशाल गोलाकार टेबल, उसके चारों ओर उच्चाधिकारी कुर्सियों पर बैठे हैं। सामने के विशेष उच्चासन पर देवेंद्र बैठे हैं। किसी विषय पर गहन चर्चा चल रही है। इंद्र, इस कक्ष में हम पहले भी न जाने कितनी बार मिले हैं। जटिल से जटिल समस्याओं और चुनौतियों पर हमने ऐतिहासिक निर्णय लिए हैं, परंतु इतना अनिश्चय और इतनी भ्रांति कभी नहीं रही हमारे सामने। देवेंद्र की प्रशासनिक व्यवस्था के आप जैसे योग्यतम एवं प्रभावशाली लोगों के चेहरों पर चिंता की इतनी गहरी लकीरें इसके पहले कभी नहीं देखी मैंने। महाबली, हाँ देवेंद्र, कभी कभी नगण्य मक्खियाँ भी शेरों की चिंता का सबसे बड़ा कारण बन जाती हैं। इंद्र, मक्खियाँ जिसने इतने सक्षम और प्रभावशाली प्रशासन की नींद उड़ा रखी है, उन्हें मक्खियाँ कहते हैं आप? <clears throat> गोचर, वे इससे अधिक निस्संदेह और कुछ नहीं, सिर्फ वे बिना भुनभुनाए रात के अंधेरे में आते हैं। इंद्र, क्या मतलब? महाबली, इतिहास जानता है, हमने अब तक न जाने ऐसी कितनी शत्रु सेनाओं के उन्माद भरे सागरों को सदा के लिए मथ डाला है, जिन्होंने हमारी सीमाओं का अतिक्रमण करने का दुस्साहस किया, लेकिन उन्होंने हमसे खुलकर लोहा लिया। परंतु यह यह तो प्रेत छायाओं की कुचेष्टा है। वे रात के गहरे अंधेरों में आते हैं और सबसे कमजोर को अपना शिकार बनाते हैं। स्त्रियों का अपहरण कर उनसे बलात्कार करते हैं, बूढ़े बच्चों को निर्ममता से मार डालते हैं और किसी रहस्यमय अंधेरे में गायब हो जाते हैं। गोचर, ये वे लोग हैं जिनका कोई शरीर नहीं, जो खुली आँखों से कभी दिखाई नहीं देते, और यदि दिखाई देते हैं तो उनके कुकर्म जो वे अपने पीछे छोड़कर चले जाते हैं। इंद्र आवेश में, यह तुम कह रहे हो गोचर? महेंद्र के गुप्तचर विभाग का महाधिपति इस प्रकार अपनी असमर्थता व्यक्त कर रहा है। क्या शून्य की ही आहट सुन लेने वाले तुम्हारे कानों में मैल जम गई है? क्या छाया की काया के सारे भेदों का रेशा रेशा पढ़ लेने वाली सहस्राक्ष के नाम से ब्रह्मांड विख्यात इंद्र की गुप्तचर व्यवस्था की आँखों की ज्योति इतनी धूमिल हो गई है कि वह मामूली तस्करों की भी गतिविधि की टोह लेने में बगलें झांकने लगी हैं। कुर्सी से उठकर बेचैनी से टहलने लगा। यह यह इंद्र के समर्थ अधिकारों की, अधिकारियों की संगोष्ठी है या अपनी सीमाओं या असमर्थताओं का रोना रोने वाले? साधारण लोगों की बैठक? दंडक। वृत्र ज़रूर किसी अन्य लोक का वासी होगा, जिसे हम नहीं जानते। इंद्र, अत्यंत आवेशपूर्वक। वृत्र वृत्र वृत्र। जिधर देखो उधर केवल वृत्र और वृत्र। यह संगोष्ठी हमने वृत्र के का नाम जपने के लिए तो नहीं बुलाई। महाबली, क्षमा करें देवराज, यदि हमें मालूम होता कि वृत्र कहाँ है, कौन है तो इस संगोष्ठी की कभी आवश्यकता ही नहीं होती। हम अब तक न जाने कब का अपना विजयोत्सव मना रहे होते। वृत्त का युद्ध प्रपंच हमारे लिए सर्वथा एक नया अनुभव है, जिसने हमें शत्रु की विनाश लीला का मूक दर्शक बनाकर छोड़ दिया है। दंडक, कहीं यह प्रतिपक्ष की कोई सुनियोजित योजना तो नहीं? इंद्र, क्या इंद्र का भी कोई प्रतिपक्ष होता है? दंडक, ज़रूर, हर इंद्र का कोई न कोई प्रतिपक्ष होता ही है। ये वे लोग होते हैं जो उच्च पदस्थ लोगों को अपनी महत्वाकांक्षाओं के मार्ग का अवरोधक मानते हैं और अपनी महत्वाकांक्षाओं के सा, को साकार करने के लिए वे किसी भी हद तक जा सकते हैं। इसका अधिक व्यापक रूप वहाँ दिखाई पड़ता है जहाँ वे अपने अधिकार क्षेत्र की सीमा बढ़ाने के लिए पूरी शासन सत्ता के विरुद्ध षड्यंत्र रचकर उसे हर कीमत पर उखाड़ फेंकने का प्रयास करते हैं, चाहे वह किसी भी कीमत पर हो। व्यापक हिंसा, हत्या, धर्म, अधर्म, किसी भी कीमत पर। इंद्र, लेकिन वह सामने क्यों नहीं आता? दंडक, लेकिन वह छुपा ही हो, ऐसा हम कैसे कह सकते हैं? उसे किसी ने देखा तो नहीं? हो सकता है हमारे दामन में ही छुपा बैठा हो और हम उसे दूर दूर ढूंढ रहे हों। हो सकता है वह किसी अन्य लोक का वासी हो। महत्वाकांक्षाओं और दुराकांक्षाओं के निवास और अभिव्यक्तियों के निश्चित स्थान नहीं होते। ओह, विचित्र स्थिति है नागर। हमारे जनजीवन में वृत्र के इतने लोग सम्मिलित हो गए हैं कि आज अपने और परायों के बीच अंतर करना सरल नहीं रह गया है। इंद्र, क्या वे जनांदोलन फैलाना चाहते हैं? गोचर, वे अपनी विनाशकारी योजनाओं को एक भावात्मक विचारधारा का रूप देना चाहते हैं, बल्कि यों कहें कि उन्होंने अपनी पूरी योजना को इसी रूप में बहुत सावधानी से बुना है। इंद्र, यह विचारधारा क्या है? गोचर, उनका प्रचार तंत्र बहुत सावधानी के साथ लोगों में यह प्रचार कर रहा है कि हम देवताओं को छोड़कर अन्य विचारधारा के लोगों की सत्ता को सदा के लिए समाप्त कर केवल अपना ही वर्चस्व स्थापित करना चाहते हैं। इंद्र, वे लोग एक विशेष आबादी के लोगों के मन में यह बात गहराई के साथ बिठा देना चाहते हैं कि उनकी सत्ता खतरे में है और अपने आप को बचाने के लिए उन्हें अपनी जान तक देने को तैयार रहना चाहिए। इंद्र, क्या लोग इन मिथ्या बातों में विश्वास कर रहे हैं? गोचर, अपनी सत्ता को संकट में कौन डालना चाहेगा? लोगों पर इस विचारधारा का व्यापक प्रभाव पड़ रहा है। स्थिति इतनी गंभीर होती जा रही है कि उनके बीच अब मरणकामी दल तैयार हो रहे हैं, जो अपनी तथाकथित विचारधारा और अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए अपनी जान तक देने को सतत तैयार रहते हैं। दूसरों की जान लेना तो उनके लिए बहुत साधारण बात है। महाबली, यानी यह हमारा विषय नहीं है, यह नागर विभाग के नियंत्रण का विषय है। नागर, सच है, ऊपर से देखने में यह कुछ ऐसा ही लगता है जैसे इसे महाबली देख रहे हैं, परंतु यह एक छद्म किंतु मनोवैज्ञानिक उथल पुथल पैदा करने वाला असाधारण युद्ध है। एक ओर यह हमारे भीतर एक दूसरे के प्रति अविश्वास के बीज बो रहा है और दूसरी ओर यह जनजीवन में असुरक्षा तथा प्रशासन की क्षमता के प्रति अविश्वास उत्पन्न कर रहा है। इस तरह वे प्रशासन को डमाडोल कर कलाई से गर्दन की ओर बढ़ने का इरादा रखते हैं और उसके लिए भी वे अपना नहीं, हमारा ही गला घोटने को हमारी ही हथेली का उपयोग करना चाहते हैं। और हाँ महाबली, इस लड़ाई की एक सूक्ष्मता यह भी है कि यह लड़ाई हमारी ही भूमि पर होगी, अर्थात जो भी क्षति होगी हमारी होगी। उनकी ओर से लड़ने वाले सैनिक भी हमारे ही होंगे और हमारा ही अन्न खाकर और जल पीकर वे हमारा खून बहाएँगे, हमारी संपत्ति जलाएँगे और हमारी हर पराजय पर उत्सव मनाएँगे। गोचर, और यह सब कुछ इतने आकस्मिक रूप से किया जाता है कि हम देखते भर रह जाते हैं। इंद्र क्रुद्ध होकर, इंद्र के गुप्तचर विभाग के महाधिपति के मुँह से ऐसी बातें शोभा नहीं देती। दंडक, अगर कहें तो मैं एक उपाय बताऊँ। इंद्र अनमना सा बोलो, यदि गोचर उनके पीछे दधीची को लगा दें तो लाभ हो सकता है। दधीची नाम सुनते ही इंद्र के चेहरे का रंग उड़ जाता है, जैसे पास ही में किसी ने विस्फोट कर दिया हो। वह कुछ बोलना ही चाहता है कि आकस्मिक रूप से एक दूत तीव्र गति से प्रवेश करता है और सामने विनम्रता से खड़ा हो जाता है। इंद्र, कहो परिचय, क्या बात है? इस स्थान पर तुम्हारा असमय आना कैसे हुआ? यह किसी असाधारण कारण से ही संभव हो सकता है।
परिचर, एक विशेष दूत कोई अत्यंत गोपनीय सूचना लेकर आया है। वह श्रीमान से अभी मिलने की अनुमति चाहता है। इंद्र, उसे अंतः कक्ष में उपस्थित होने को कहो। परिचर, जी श्रीमान। इंद्र, कृपया प्रतीक्षा करें अधिकारियों से। चिंतित मुद्रा में अधिकारी सिर हिलाते हैं। महाबली, ऐसा शायद ही कभी हुआ हो जब इंद्र को इस प्रकार मंत्रणा गृह की संगोष्ठी को बीच में छोड़कर जाना पड़ा हो। नागर, पिछले बीस वर्षों में मुझे याद नहीं आता ऐसा कभी हुआ हो। दंडक, और कहीं यह दूत भी उन्हीं में में से एक हुआ तो सभी उसकी बातों पर चौंक जाते हैं। सबके चेहरे पर चिंता की लकीरें खिंच जाती हैं। तभी इंद्र सामने दिखा, आते दिखाई देते हैं। सभी उठकर खड़े हो जाते हैं। इंद्र चिंतित मुद्रा में, इंद्र गंभीर आवाज़ में, संभवतः यह देवलोक के इतिहास की सबसे गंभीर घटना है। सभी, क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ देवेंद्र? इंद्र सबों पर गहन चिंता मग्न दृष्टि डालता हुआ, देवलोक के सभागार का एक भाग कुछ अज्ञात लोगों के द्वारा ध्वस्त कर दिया गया है। सुनते ही सब उठकर खड़े हो जाते हैं। सबों के चेहरों पर आवेश और उत्तेजना है, गोचर। किंतु वहाँ तो अभी एक महत्वपूर्ण संगोष्ठी चल रही थी, जिससे देवलोक के अधिकतम महाप्राण उपस्थित थे। नागर दंडक ने वहाँ अपने श्रेष्ठतम रक्षा कर्मियों को नियुक्त किया था। इंद्र क्रोध से तो हमारे श्रेष्ठतम रक्षा कर्मियों का स्तर यहाँ तक पहुँच गया है कि हमारी रक्षा व्यवस्था पर निर्भर हमारे महाधिपति तक असुरक्षित हो गए हैं। क्या वहाँ भी स्वयं हमारी सुरक्षा सुनिश्चित है? सभी चिंतित मुद्रा में एक दूसरे को देखते हैं। महाबली, इस अघटनीय घटना के द्वारा उन्होंने यह संदेश भेजा है कि सर्वसाधारण जनतों क्या कोई भी सुरक्षित नहीं है यहाँ। यह स्थिति असह्य है। दंडक, आपके लिए चाहे जो भी हो, दधीचि को इस घटना से व्यवस्था के विरुद्ध नया मसाला हाथ लगेगा। नागर तनिक फटकारता हो, दधीचि वह हड्डियों का ढेर सा युवक, इस संकट की गंभीर घड़ी में वह किस नगण्य की चर्चा ले बैठे थे। दधीचि की चर्चा आते ही इंद्र के चेहरे का रंग बदल जाता है। वह जैसे भयभीत हो गया। गोचर, दधीचि साधारण नाम नहीं रह गया है। वह हमारे संदेहास्पद लोगों की सूची में है। उसके भाषण प्रशासन के विरुद्ध जनता की भावनाओं को भड़काने वाले होते हैं। उसके भाषणों से जनता में देवेंद्र विरोधी भावनाएँ भड़क रही हैं। हमारी उस पर पूरी दृष्टि है। नागर, कहीं इस घटना में उसका हाथ तो नहीं? महाबली जोरों से प्रतिवाद करता हूँ, असंभव। वह एक महान देशभक्त है। मैंने उसके भाषण सुने हैं। अपने लोगों के विरुद्ध इस प्रकार का अविश्वास फैलाना खतरनाक है।
इंद्र, यह समय दधीचि आदि की चर्चा का नहीं, यह राष्ट्र के लिए विकट संकट की घड़ी है। हम अपने शत्रुओं को पहचानने में जरा भी विलंब नहीं कर सकते। महाबली सीमाओं को जैसे कपाटबद्ध कर दें, नगर नागर अपनी आंतरिक व्यवस्था की सारी कड़ियाँ कस डालें और गोचर के सर्वथा सुरक्षित करें कि हमारी आँखों से कुछ भी ओझल न रह जाए। प्रशासन की सारी इकाइयाँ पूरी तरह सुबद्ध हो जाएँ। जो भी संदेह के घेरे में आता हो, वह हमारा शत्रु है, चाहे वह कोई भी हो। उस पर कड़ी दृष्टि रखी जाए और समय रहते उस पर कार्रवाई की जाए। हमारा अब सबसे पहला कर्तव्य है प्रशासन में जनता का विश्वास भंग न होने देना, सर्वत्र सुरक्षा की स्थिति को सुनिश्चित करना। हमारे धूर्त एवं कुटिल शत्रु ने अपने प्रवेश के लिए हमारे अपने ही सुरक्षित स्थान में कहीं कोई बड़ा सा परंतु अदृश्य छिद्र बना लिया है। वह हमसे अधिक दूर नहीं। यदि उसने हमारी जनता को आरक्षा का संदेश दिया है तो हमें भी उसके सारे खेलों के समापन की सूचना भेजने में अब जरा भी देर नहीं करनी चाहिए। यह सभा इस विशेष निर्णय के साथ यहीं समाप्त होती है। सभी अधिकारी एक बार पुनः प्रतिज्ञाबद्ध होकर घटनास्थल पर पहुंचें और अपनी कार्रवाई अविलंब शुरू कर दें। यह गोचर ने क्या कहा? दधीची, किंतु राष्ट्र पर संकट तो वृत्र के छद्म युद्ध का है। फिर भी एक मामूली सा युवक जो हड्डियों का ढांचा भर है, मेरे लिए इतना असह्य और संकटपूर्ण कैसे हो उठा है? आज भरी सभा में उसके नाम से कितना विचलित हो उठा मैं। यदि मैं अपने मनोभावों पर नियंत्रण नहीं कर पाता तो ओह, क्या हो जाता। मुझे लगता है मैं इंद्र नहीं हूँ क्या, जिस पर पूरे देवलोक की रक्षा का भार हो, उसके मन में इतने तुच्छ विचार। लेकिन मैं क्या करूँ, किसी से कुछ कह भी तो नहीं सकता। शची, इंद्र? इंद्र हठात, कौन कौन छुपा है वहाँ? वज्र हाथ में लेकर आक्रामक की मुद्रा में मुड़ता है। शची को पहचानते हुए, तुम और यहाँ मंत्रणा कक्ष में शची? यह अनहोनी घटना है, सब कुछ ठीक तो है ना शची? यही तो तुमसे जानना चाहती हूँ। देवलोक के सभागार पर आक्रमण की सूचना पाकर स्वयं को रोक रोक नहीं सकी। आशंकाओं से मन भर उठा। इंद्र चौंक कर, ओह शची, अभी मैं जरा भी नहीं रुक सकता। सभी अधिकारी देवलोक के सभागार में पहुँच चुके होंगे। यह देवलोक की असाधारण घटना है। मैं स्वयं सब कुछ अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ, समझना चाहता हूँ। शायद वे कोई सूत्र छोड़ गए हों। मैं तुम्हें उधर छोड़ता चला जाऊँगा। शची, नहीं नहीं, तुम जाओ इंद्र, मैं स्वयं वाहन से आई हूँ। मैं तो तुम्हारे लिए चिंतित थी। इंद्र जैसे स्वयं से बोल रहा, सचमुच सबकी चिंताएँ कितनी अलग अलग हैं।
शची, क्या? नहीं नहीं, कुछ भी नहीं। शची का कंधा आश्वासन और प्यार से थपथपाते हुए, चलो शची, अब विलंब करना उचित नहीं। दृश्यांतर, प्रथम द्वितीय दृश्य का अंत।